हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-11th Physics में बच्चों Chapter-3 चल रहा है, जिस चैप्टर का नाम है समतल में गति, जिसमें आज हम बात करेंगे बच्चों प्रक्षेप गति। और प्रक्षेप गति में आपका दो प्रकार से होता है, एक तो क्षैतिज प्रक्षेप होता है और एक आपका तिर्यक प्रक्षेप होता है। आज हम पढ़ेंगे क्षैतिज प्रक्षेप का पथ परवलयाकार होता है। एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है दोनों, चाहे वो क्षैतिज प्रक्षेप हो चाहे वो तिर्यक प्रक्षेप हो, लेकिन मैक्सिमम जो चांस होता है वो तिर्यक प्रक्षेप का होता है। लेकिन भाई यदि आपको अच्छे नंबर लाने हैं तो कोई भी थ्योरम छोड़ना नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग प्रक्षेप गति समझो। जब किसी वस्तु को ऊर्ध्वाधर के अतिरिक्त किसी अन्य दिशा में फेंक दिया जाए, किसी प्रारंभिक वेग से फेंका जाए, तो वह वस्तु गुरुत्व के अधीन ऊर्ध्वाधर तल में गति करते हुए जमीन के किसी अन्य बिंदु पर गिर जाता है। वस्तु के इस प्रकार की गति को हम प्रक्षेप गति कहते हैं। बिल्कुल सिंपल है बच्चों। आ, पहले इसको थोड़ा सा डायग्राम में हम आपको समझा दें। डायग्राम बना हुआ है। ये डायग्राम किस प्रकार से बना है कि किसी ऊंचाई से किसी वस्तु को क्षैतिज दिशा में हमने फेंक दिया, ठीक है, लेकिन ये धीरे धीरे करके धीरे धीरे करके जैसे हमने गेंद को फेंक दिया, मान लीजिए छत है, छत से आप फेंक रहे हो गेंद, तो धीरे धीरे गुरुत्व के अधीन जाकर के पृथ्वी तल पर गिर जाएगा। सिंपल है, ठीक है। मतलब आपने किसी भी वस्तु को या कि जमीन से ही आप फेंक दो बच्चों, जमीन से ही फेंक दो। जैसे यहां पर देखिएगा, मैं ये आपका एक छोटा सा ग्राफ है, एक्स अक्ष है और ये वाई अक्ष है। आपने यहां से गेंद फेंका तो पहले ऊपर की ओर फेंका तो ये ऊपर की ओर गति करता है, फिर धीरे धीरे गति करते हुए नीचे की ओर आ जाता है बच्चों। तो ये आपका एक प्रकार से प्रक्षेप गति कहलाया। लेकिन हमने जमीन से तिर्यक यानी टेढ़ा फेंका, टेढ़ा फेंका है, देख लो जरा, इसलिए इसे बोलेंगे तिर्यक प्रक्षेप। क्या बोलेंगे बच्चों? तिर्यक प्रक्षेप, ठीक है। ये भी प्रक्षेप है, हमने डायरेक्ट ऊर्ध्वाधर नहीं फेंका, ऊर्ध्वाधर सीधा ऊपर फेंक ही नहीं सकते हैं, सीधे फेंकेंगे बच्चों तो गेंद इधर उधर चला ही जाएगा। तो ऊर्ध्वाधर ना फेंकर किसी भी दिशा में हमने फेंका तो ये धीरे धीरे ऊपर जाएगा, फिर ये धीरे धीरे गुरुत्व के अधीन नीचे की ओर आ जाएगा। तो ये आपका जो गति वो तिर्यक प्रक्षेप है। लेकिन क्षैतिज प्रक्षेप कब होगा? जब किसी ऊंचाई से क्षैतिज दिशा में फेंक दें तो पहले कुछ दूर तक तो जाएगा प्रारंभिक वेग से, लेकिन वो फिर धीरे धीरे गुरुत्व के अधीन नीचे आ जाएगा। तो ये जो आपका प्रक्षेप हो जाता है वो क्षैतिज प्रक्षेप हो जाता है, ठीक है। तो चाहे आप क्षैतिज प्रक्षेप की बात करो चाहे तिर्यक प्रक्षेप की बात करो, दोनों में जो गति है वो प्रक्षेप गति है। यानी ऊर्ध्वाधर के अतिरिक्त किसी भी दिशा में हम वस्तु को फेंक दें तो गुरुत्व के अधीन वो धीरे धीरे कहां आ जाता है? पृथ्वी के तल पर आ जाता है। भाई गुरुत्व के अधीन, गुरुत्व का मतलब क्या है? पृथ्वी भी एक बल लगाता है किसी वस्तु पर। जैसे आप लोगों ने न्यूटन का नियम पढ़ा होगा, भाई ये नाइन्थ टेंथ, नाइन्थ या टेंथ में न्यूटन का नियम मिल जाता है। तो क्या देखा गया कि भाई न्यूटन साहब फल, सेब का फल नीचे गिरते हुए देखे, तो भाई न्यूटन का नियम बता दिया। तो इसी प्रकार से हम कह सकते हैं कि जैसे आप कोई भी पत्थर भी ऊपर फेंकते हो तो नीचे क्यों आता है? क्योंकि भाई साहब वो पलायन वेग से कम है उसका वेग। पलायन वेग आगे पढ़ोगे 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड, मतलब एक सेकंड में 11.2 किलोमीटर चला जाए, उससे कम वेग से किसी वस्तु को फेंका जाए तो पृथ्वी पर वापस आ जाता है। तो हम पत्थर को भी ऊपर फेंकते हैं तो नीचे आता है। इसका, इसका कारण क्या है? क्योंकि पृथ्वी क्या करता है, आकर्षित करता है, एक बल लगाता है जिसे गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं, जिसे गुरुत्व के अधीन बोला जाता है कि हम किसी वस्तु को सीधा ऊर्ध्वाधर न फेंककर किसी भी दिशा में फेंके, लेकिन पहले कुछ दूर तक जाएगा भले ही, लेकिन गुरुत्व के अधीन वो धीरे धीरे करके पृथ्वी पर गिर जाएगा। इसकी जो गति होगी बच्चों वो आपकी प्रक्षेप गति होगी। अब यहां पर क्षैतिज प्रक्षेप और तिर्यक प्रक्षेप, मैंने कहा दो प्रकार से प्रक्षेप है, ठीक है। क्षैतिज प्रक्षेप का मतलब ये हुआ कि किसी वस्तु को क्षैतिज दिशा में फेंके, ऊंचाई से फेंकना पड़ेगा। किसी वस्तु को ऊंचाई से हम क्षैतिज दिशा में फेंक देते हैं तो वो धीरे धीरे करके प्रक्षेप गति करते हुए पृथ्वी के किसी तल पर जाकर गिर जाता है बच्चों, तो ये आपका हो जाता है क्षैतिज प्रक्षेप। लेकिन जब हम बात करते हैं कि तिर्यक प्रक्षेप, यानी पृथ्वी तल से हम ऊंचाई की ओर पहले ऊपर की ओर फेंकते हैं, तिर्यक मतलब टेढ़ा फेंकते हैं और फिर ये जाकर किसी बिंदु पर गिरता है, तो ये आपका हो जाता है तिर्यक प्रक्षेप। दोनों चीज समझना जरूरी है, ठीक है बच्चों। अब यहां पर जब भी मान लीजिए ये टेढ़ा मेढ़ा कोई वस्तु गति करता है तो वो उसके दो अक्ष हो जाते हैं। जैसे मैंने कहा कि यहां से क्षैतिज दिशा में फेंक दिया तो कुछ तो क्षैतिज में भी गति कर रहा है और कुछ नीचे आ रहा है तो ऊर्ध्वाधर में। भाई देखो ना, सीधा सीधा तो जा नहीं रहा है, कुछ क्षैतिज में भी मतलब यहां से विस्थापित भी हो रहा है, नहीं तो ये यहीं पे गिर जाता। भाई इसका विस्थापन जैसे यहां पर आकर गिर रहा है मान लीजिए इस बिंदु पर, तो इसका मतलब इस अक्ष पे भी जा रहा है और नीचे आ रहा है तो दोनों दिशा में जा रहा है, मतलब क्षैतिज में भी और ऊर्ध्वाधर में भी। यानी जब प्रक्षेप गति होता है तो उसमें दो प्रकार से हम घटक में वियोजित करते हैं उसकी गति को, क्योंकि एक क्षैतिज में भी गति कर रहा है और एक ऊर्ध्वाधर में भी गति कर रहा है, क्योंकि इसके बिना हम हल नहीं कर पाएंगे बच्चों। और गति का समीकरण आपसे तो बन ही रहा है कि भाई मैं ये कहना चाहता हूं कि कोई भी वस्तु किसी भी दिशा में फेंकोगे, चाहे वो ऊपर जाए चाहे नीचे जाए, वो दो घटकों में वियोजित होगा। एक आगे भी जाएगा, यदि ऊपर जा रहा तो ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा तो नीचे जा रहा, दोनों चीज है। जैसे मान लीजिए ओ का मूल बिंदु यहां पर ये है, इस बिंदु की हम बात करते हैं, यहां पर बाई अक्ष है, तो यदि ये सीधे नीचे आता तो यहां पर गिरता, लेकिन ये आगे चला गया, इसका मतलब ये हुआ कि क्षैतिज में भी कुछ गति कर रहा है। भाई इसके यहां पे आता तो मान लेते क्षैतिज में गति नहीं किया, और ऊपर से नीचे आया मतलब ऊर्ध्वाधर भी गति किया है। तो इसलिए किसी भी गति में, चाहे हम प्रक्षेप गति की बात करें, चाहे तिर्यक गति की बात करें, चाहे क्षैतिज प्रक्षेप की बात करें, किसी भी गति में हम बात करेंगे, चाहे वो आपका क्षैतिज प्रक्षेप हो या तिर्यक प्रक्षेप हो, दोनों में गति होगी। और दोनों में यदि गति हो रही है बच्चों तो उसमें ऊर्ध्वाधर भी गति होगी और क्षैतिज भी गति होगी। इन्हीं दोनों घटकों के आधार पर इसका हम व्यंजक निकालेंगे।
तो माना मान के चलते हैं कि एच ऊंचाई है आपका, एच ऊंचाई पर बच्चों एक बिंदु ओ है, यहाँ से एक प्रक्षेप क्षैतिज दिशा में प्रारंभिक वेग यू से हम फेंकते हैं। टी समय पश्चात क्षैतिज में मान लीजिए कुछ दूरी तय करेगा, क्षैतिज में एक्स दूरी तय कर लेता है, मान के चलते हैं कि इसकी जो विस्थापन है एक्स दूरी है, और ऊर्ध्वाधर में बाई विस्थापन कर लेता है, ठीक है। तब इसके दो घटकों में वियोजित कर सकते हैं बच्चों, एक तो आपका क्षैतिज गति होगा और एक आपका ऊर्ध्वाधर गति होगा। ध्यान रखिएगा, मैं फिर से समझाता हूं कि माना एच ऊंचाई पर एक बिंदु ओ है, यहां से हम क्षैतिज दिशा में यू वेग से फेंकते हैं। जैसे यदि हम एक्स अक्ष के लिए बात करेंगे तो वेग हो जाएगा you x, और बाई के लिए हो जाएगा बच्चों तो you by. ध्यान रखना दोनों हम लेकर चलेंगे। तो आपका यू वेग से फेंका जाता है, प्रक्षेपित किया जाता है। टी समय पश्चात मान लीजिए यहां से यहां पर बिंदु आ, इस बिंदु पर यदि वस्तु आ गया है तो यहां से यहां तक की दूरी x हो जाएगी और बाई से ये आपका बाई कहलाएगा बच्चों, और यहां से यहां तक मतलब ये बाई अक्ष की दूरी जो हो जाएगी एक प्रकार से, यानी बाई का जो विस्थापन होगा स्मॉल बाई हो जाएगा, ठीक है। तब इसके दो घटकों में हम गति को वियोजित कर सकते हैं। एक तो आपका क्या हो जाएगा, क्षैतिज में भी कुछ चल गया और ऊर्ध्वाधर में भी कुछ नीचे तक आ गया, तो दो घटकों में वियोजित करेंगे। एक तो आपका हो जाएगा बच्चों क्षैतिज गति और दूसरा हो जाएगा ऊर्ध्वाधर गति। सबसे पहले क्षैतिज गति के लिए अपन करते हैं, फिर ऊर्ध्वाधर गति के लिए बच्चों। क्षैतिज गति में देखिएगा, जब हम किसी वस्तु को क्षैतिज दिशा में फेंकेंगे तो क्षैतिज में उसका वेग तो होगा, लेकिन क्षैतिज में कभी भी त्वरण नहीं होता। ध्यान रखना, त्वरण क्या होता बच्चों, जब गुरुत्वीय त्वरण का मतलब होता है पृथ्वी जब आकर्षित करेगा, जब पृथ्वी की ओर कोई वस्तु खींचेगा तो क्षैतिज दिशा में कभी भी त्वरण परिवर्तित नहीं होता, इसलिए त्वरण शून्य होगा। केवल ऊर्ध्वाधर, भाई हम इसके गति को दो भागों में बांट दिए, एक तो आपका क्षैतिज और एक हम ऊर्ध्वाधर कर रहे हैं। तो क्षैतिज के लिए हमने बात की कि प्रारंभिक वेग u है, त्वरण वहां पे जीरो होगा। हमेशा याद रखना क्षैतिज में कभी भी त्वरण में कोई परिवर्तन नहीं होगा, इसलिए त्वरण क्या हो जाएगा बच्चों, शून्य हो जाएगा। अब आपने पढ़ा होगा गति के प्रथम समीकरण से कि s बराबर क्या होता है बच्चों, ut plus half A T square. लेकिन यहां पर s नहीं लिखेंगे, s का मतलब होता है विस्थापन, तो क्षैतिज में कितना विस्थापन हो गया x, तो यहां पर लिखेंगे बच्चों x गति के द्वितीय समीकरण से x बराबर, अब यहां पर वेग ut plus half A T, तो ux कर लिए, u x t plus half A T square मतलब ए एक्स का टी स्क्वायर। अब x क्यों किए सर, क्योंकि x अक्ष पे क्षैतिज अक्ष की बात की जा रही है, इसलिए हमने x किया। अब बच्चों x रहने दो, यहां पर ux को हमने कहा प्रारंभिक वेग u है, टाइम t है, लेकिन यहां पे तो जो त्वरण है, जो त्वरण है बच्चों वो जीरो है, भले टी स्क्वायर रहे कोई दिक्कत नहीं है। तो भाई यहां पर x बराबर आपका आ गया ut, x बराबर आपका आ गया कितना ut। यहां से आप t का मान निकाल सकते हो, t बराबर कितना हो गया बच्चों, x अपान यू. क्या हो गया, x अपान यू. ये किस गति के लिए बात की गई है, ये आपके क्षैतिज गति के लिए बात की गई है, मतलब वस्तु विस्थापन क्षैतिज दिशा में यहां तक किया। अब हमको ऊर्ध्वाधर के लिए करना पड़ेगा।
तो विस्थापन का गति का द्वितीय समीकरण लगाते हैं, तो ध्यान रखना बच्चों, ऊर्ध्वाधर गति के लिए बात करते हैं। ऊर्ध्वाधर, ऊर्ध्वाधर गति, ऊर्ध्वाधर गति में क्या होगा बच्चों, देखिएगा। ऊर्ध्वाधर गति में क्या होगा कि प्रारंभिक वेग, प्रारंभिक वेग बहुत सिंपल है बच्चों, थोड़ा सा समय दीजिएगा। You by, you by क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि प्रारंभ में हमने कहाँ फेंका है वस्तु को, क्षैतिज में, इसलिए प्रारंभ में जो आपका ऊर्ध्वाधर का वेग होगा वो शून्य होगा। प्रारंभ में ऊर्ध्वाधर का वेग क्या होगा बच्चों, शून्य होगा। फिर से समझना, प्रारंभिक वेग ऊर्ध्वाधर का शून्य होगा, क्यों? क्योंकि प्रारंभिक वेग हमने क्षैतिज दिशा में फेंका है बच्चों। दूसरा चीज, त्वरण क्या होगा, जब पृथ्वी के नीचे की ओर त्वरण होगा तो मतलब गुरुत्वीय त्वरण में परिवर्तन होगी। तथा ऊर्ध्वाधर की बात करें बच्चों, यानी ए बाई की बात करें तो गुरुत्वीय त्वरण स्मॉल जी होगा। गुरुत्वीय त्वरण कितना हो जाएगा, स्मॉल जी हो जाएगा। अतः समीकरण से, अतः कौन सा समीकरण लगाएंगे बच्चों, एक समीकरण हमने कहा गति का द्वितीय समीकरण, समीकरण से इस बार हम बाई लगाएंगे, you x की जगह U by T plus half A by T square लगाएंगे। ध्यान ये रखना है आप लोगों को, नहीं तो हमेशा के लिए कंफ्यूजन बना रहेगा कि ये एक्स बाई क्यों कर रहे हैं बच्चों। हम भाई क्षैतिज के लिए बात कर रहे हैं तो हर जगह एक्स का हम बात कर रहे थे, अब ये ऊर्ध्वाधर के लिए बाई कर दिया अपन ने, तो यहाँ पर बच्चों हो जाएगा बाई, और प्रारंभिक वेग ऊर्ध्वाधर में तो आपका प्रारंभिक वेग है ही नहीं क्योंकि हमने क्षैतिज दिशा में फेंका है, इसलिए जीरो गुणे टी हो जाएगा, प्लस बच्चों हाफ, यहाँ पर ए बाई का मान कितना है जी और टी का तो जी टी स्क्वायर, यानी बाई बराबर कितना हो गया one by two G T square. अच्छा one by two G, T का मान कितना है एक्स अपान यू का स्क्वायर। अब इसको भाई वर्ग कर दो तो बाई बराबर आपका निकल कर आ गया, कितना बचेगा बच्चों, यहाँ पर आपका जी है तो जी, एक्स का स्क्वायर तो एक्स का स्क्वायर, ठीक है, फिर यहाँ जी एक्स स्क्वायर, नीचे कितना हो जाएगा टू और यू स्क्वायर हो जाएगा टू यू स्क्वायर। इसको ऐसा भी कर लो आप, G in upon two U square और एक्स स्क्वायर अलग कर दो, ठीक है, ये हो गया। अब इस पूरे को नियतांक मान लो बच्चों, तो जब नियतांक मानोगे तो के एक्स स्क्वायर, के एक्स स्क्वायर, ये परवलय का समीकरण आ गया है, जहां, जहां हमने क्या माना है जी अपान, ये जी है, जी है, आई मत समझ लेना, जी अपान टू स्क्वायर बराबर के हमने माना है, ठीक है। अब बच्चों यहां पर आप लिख सकते हो कि इस समीकरण से पता चला है कि अतः परवलय का समीकरण है, नहीं दिया गया समीकरण क्या है बच्चों, एक परवलय का समीकरण होता है या तिर्यक प्रक्षेप का पथ परवलयाकार होता है। अतः यहां पर लिख सकते हो, अतः तिर्यक प्रक्षेप का पथ परवलयाकार परवलयाकार होता है। ठीक है, ये थ्योरम काफ़ी महत्वपूर्ण है, थोड़ा सा समय लगा है लेकिन उम्मीद करता हूँ कि चीज़ें क्लियर भी हो गई होगी। भाई थोड़ा स्टार्टिंग भी प्रक्षेप गति को समझाने के लिए समय लग गया। बाकी बच्चों इसका, आ, उड्डयन काल और जैसे क्षैतिज परास एक ही लेक्चर में करा देंगे, इसके बाद तिर्यक प्रक्षेप समझा देंगे। ओके, फिलहाल अभी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ बच्चों। जय हिंद, वंदे मातरम।